हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज से हम लोग उत्तर प्रदेश लेखपाल के लिए ग्राम समाज विकास का प्रैक्टिस सेट करेंगे, जिसमें आज Class- 1 होगा। इसमें हम लोग आपको पहला चैप्टर जो है आपको ग्राम विकास भारतीय संदर्भ में, उसको हम लोग इसमें देखेंगे। दोस्तों जो कि इसमें आपको 9 चैप्टर दिया हुआ है, तो हम लोग डेली करके आपको इसको चैप्टर वाइज इसको कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको अगर ग्राम विकास समाज और आपको हिंदी का भी यहाँ पे प्रैक्टिस सेट करना है तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग वहाँ से प्राप्त कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को डेली आप लोगों को अगर ग्राम विकास समाज से अगर प्रैक्टिस सेट करना है और जल्दी ख़त्म करना है तो आप लोगों का भी यहाँ पे सपोर्ट चाहिए, यानी कि आप लोग देखिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देख दोस्तों आपको ग्रामीण समाज भारतीय संदर्भ में जो है इसमें आपको देख लेते हैं क्या-क्या पढ़ना है। तो ग्राम विकास भारतीय संदर्भ, संदर्भ में भाग के अंतर्गत हम लोग ग्रामीण समाज एवं अर्थव्यवस्था, ग्राम विकास की संकल्पना, कार्यनीति, अनुभव, ग्राम विकास में भूमि संबंधी मुद्दे, ग्राम विकास प्रशासन और ग्राम विकास भारत में परिवर्तन की गत्यात्मकता को शामिल किया गया है। यानी कि इतने चीज़ को हम लोग ग्राम विकास भारतीय संदर्भ में हम लोग पढ़ेंगे। तो हम दोस्तों आराम से आप लोगों को बताते चल रहे हैं, आप लोग समझते चलिएगा। देखिए ग्रामीण समाज एवं अर्थव्यवस्था, ग्रामीण समाज एवं अर्थव्यवस्था में ग्रामीण समाज का परिचय है, जिसमें ग्रामीण जनसांख्यिकी, ग्राम, ग्रामीण सामाजिक संरचना, ग्रामीण आर्थिक रचना और ग्रामीण निर्धनता समाहित है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्राचीन भारतीय ग्रामीण प्रशासन की प्रमुख विशेषताएं। इसमें आपको समुदाय का छोटा आकार, कृषि मुख्य व्यवसाय, पारिवारिक संगठन, बंद सामाजिक स्तरीकरण, उसके बाद इसमें उपभोग पर आधारित आर्थिक व्यवस्था और प्रत्येक गांव एक पृथक सामाजिक इकाई के रूप में। यानी कि आपको प्राचीन भारतीय ग्रामीण प्रशासन की प्रमुख यह विशेषता थी, छह गो विशेषता। नेक्स्ट हम देखते हैं कि ग्रामीण समाज का परिचय। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय आबादी का अड़सठ दशमलव आठ चार प्रतिशत भाग लगभग, लगभग तिरासी दशमलव तीन सात करोड़ ग्रामों में बसा हुआ है। यानी कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय आबादी का अड़सठ दशमलव आठ चार प्रतिशत भाग और लगभग तिरासी दशमलव तीन सात करोड़ ग्रामों में बसा हुआ है। और वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार भारतीय आबादी का बहत्तर दशमलव दो दो प्रतिशत भाग ग्रामों में बसा हुआ था। इसको भी आप लोग को याद कर, दिमाग पर रख रखिएगा, इसको भी याद कीजिएगा और इसको भी, दोनों को। नेक्स्ट हम देखते हैं ग्रामीण समाज की संकल्पना। संयुक्त राज्य संयुक्त राज्य जनगणना ब्यूरो के अनुसार किसी विशिष्ट स्थान की जनसंख्या के आकार और घनत्व के आधार पर ग्रामीण समुदाय को परिभाषित किया जाता है। भारत में ग्रामीण शब्द को आमदनी के आधार पर परिभाषित किया जाता है। इसको आपको दिमाग में रखना कि ग्रामीण शब्द को किसके आधार पर परिभाषित किया गया है, तो आमदनी के आधार पर। और ग्राम का अर्थ क्या होता है, आमदनी देने वाला गांव। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारतीय जनगणना आयोग के अनुसार ग्राम एक ऐसा अस्तित्व है जिसकी पहचान उसके नाम से और इसकी एक निश्चित परिसीमा से होती है। इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर आप कह रहे हैं, देख रहे हैं कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामों की सर्वाधिक संख्या जो है वह उत्तर प्रदेश में है, पंद्रह दशमलव पाँच तीन करोड़। इसके बाद आपको बिहार में नाइन पॉइंट दो तीन करोड़, पश्चिम बंगाल में सिक्स पॉइंट टू वन करोड़ और महाराष्ट्र में सिक्स पॉइंट वन फाइव करोड़ है। डाटा कुछ आपको कम भी हो सकता है, बिहार का कुछ डाटा आपको दस करोड़ के लगभग में है, यानी कि नाइन पॉइंट टू थ्री करोड़ दिया है, सही है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सर्वाधिक छोटी संख्या और छोटी आबादी के ग्राम सिक्किम और मिजोरम है, ये भी आपको रखना है दिमाग में। फिर जहां सिक्किम में इनकी संख्या पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार, जहां सिक्किम में इनकी जनसंख्या, जहां सिक्किम में इनकी जनसंख्या चार लाख पचपन हजार नौ सौ बासठ और मिजोरम में पाँच लाख उनतीस हजार सैंतीस है। आपको ये भी ध्यान में रखना है। उसके बाद छोटे बड़े शहरों के बाहरी भागों में बसे ग्रामों को आमतौर पर सीमावर्ती ग्राम कहते हैं। छोटे बड़े शहरों के बाहरी भागों में बसे ग्रामों को क्या कहते हैं, सीमावर्ती ग्राम। इसको भी आप लोग याद कीजिएगा। फिर कह रहा है कि शहरीकरण को, जिसे ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों की ओर आबादी के अस्थायी प्रवास के रूप में परिभाषित किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ग्रामीण समाज आदर्श नमूना। ग्रामीण शब्द का अर्थ ग्राम, देहात या लोक समाज जैसे शब्दों से अदल बदल प्रयुक्त किया जाता है। ग्रामीण समाज के लिए सर्वाधिक ग्राम शब्द का प्रयोग ही करते हैं और देहात अर्थात कंट्री साइड शब्द का प्रयोग आमतौर पर पश्चिमी जगत में किया जाता है। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। और प्राचीन भारत में ग्रामीण विकास प्रशासन से संबंधित शब्दावलियाँ है, उसको देख लेते हैं। प्राचीन भारत में ग्रामीण विकास प्रशासन से संबंधित शब्दावलियाँ है, यानी कि ग्राम शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख वैदिक साहित्य में किया गया था। ग्रामणी ग्रामणी जो है वह ग्राम प्रशासन अधिकारी होता था। गोप को कहा जाता था हथबंदी कार्य। गौलमिक जो था वह ग्रामीण प्रशासक था और ग्रामपति महतर जो था वह ग्राम प्रशासन था और उर जो था वह उर लोगों की संस्था को उर कहा जाता था और पटवारी जो था उसको ग्राम प्रधान का सहयोगी कहा जाता था और मौजा जो था उसको गांव का समूह कहा जाता था। इस इसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। यह आपको प्राचीन भारत में ग्रामीण विकास प्रशासन से संबंधित शब्दावली है। नेक्स्ट हम देखते हैं लोक, यानी कि फोक शब्द का अर्थ है जो जो छोटी पारंपरिक और सजातीय समुदाय के व्यक्तियों या व्यक्तियों का समूह है। लोक समाज का निहितार्थ है और पारंपरिक और समान जाति से गठित समाज है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं जनजातीय एवं कृषक। ग्रामीण समाज जो है, ग्रामीण समाज शब्द का अभिप्राय शहरी समाज की तुलना में एक छोटा समाज है, अर्थात इसकी आबादी कम होती है और इसका भौगोलिक क्षेत्र भी अपेक्षाकृत छोटा होता है। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। ग्रामीण समाज जो है वह कृषि प्रधान समाज है। ग्रामीण समाज कैसा समाज है? कृषि प्रधान समाज है, जिसमें कृषक, शिल्पकार, दस्तकार और अन्य व्यवसायिक समूह शामिल है और ये किसी न किसी वजह से मुख्यतः कृषि पर निर्भर रहते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत की आबादी में दस दशमलव चार पाँच करोड़ अनुसूचित जाति के लोग शामिल है, जिससे भारत की आबादी का लगभग आठ दशमलव छः फीसदी भाग गठित होता है। हरियाणा, पंजाब के राज्यों, चंडीगढ़, दिल्ली और पांडिचेरी जैसे केंद्र शासित क्षेत्रों को छोड़कर देश भर में 705 अनुसूचित जनजातियां बसी हुई है। इसको अभी आप लोग नोट कर लीजिएगा। उड़ीसा में अनुसूचित जनजातियों की सर्वाधिक बड़ी संख्या बासठ है। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 342, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 342 के अंतर्गत अधिसूचित को अनुसूचित जनजातियां कहते हैं।
फिर आपका इस संदर्भ में पहली बार अधिसूचना वर्ष 1950 में जारी की गई थी। 705 अनुसूचित जनजातियों से पहले 75 की अपरिष्कृत जनजातीय समूहों के रूप में पहचान की गई है, क्योंकि अनुसूचित जनजातियों की तुलना में ये अधिक पिछड़ी हुई है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट आपका हो जाएगा कि शब्द सर्वप्रथम, माफ कीजिएगा, सर्वप्रथम अमेरिकी मानव विज्ञानी ए एल क्रोबर ने अपने लेखों में कृषक को परिभाषित किया था। दोस्तों आप लोग इसको पूरा वीडियो को देखिएगा और ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इसके बाद हम इस पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी लेकर आएंगे। सर्वप्रथम अमेरिकी मानव वैज्ञानिक ए एल क्रोबर ने अपने लेखों में कृषक को परिभाषित किया था, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। ए एल क्रोबर के द्वारा ही दी गई कृषक की परिभाषा के अनुसार कृषक निश्चित रूप से ग्रामीण होते हैं। इसके अलावा उनका संबंध शहरी बाजारों से होता है। वे एक बड़े जन समुदाय, एक ऐसा वर्ग है जिसमें अक्सर शहरी केंद्र और कभी-कभी महानगर भी होते हैं। वे आंशिक संस्कृतियों संस्कृतियों सहित आंशिक समाज है। इनमें जनजातीय जन समुदायों की पृथकता, राजनीतिक स्वायत्तता और आत्मनिर्भरता नहीं होती है, लेकिन इनकी स्थानीय इकाइयों में अपनी असीमता, एकजुटता और अपनी मिट्टी और पूजा पद्धतियों के प्रति लगाव अभी भी सुरक्षित है। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्रोबर का कहना है कि कृषक आंशिक संस्कृति सहित आंशिक समाज है। इसको भी आप लोग को नोट कर लीजिएगा कि किसने कहा था कि कृषक आंशिक संस्कृति और आंशिक समाज है, तो क्रोबर का कहना है। और जॉर्ज फोस्टर के अनुसार कृषकों से अर्ध समाज बनता है, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि भारत में जनजातियां शिकार खेलना, खाद्य सामग्री एकत्र करना, मछली पकड़ना, बागवानी का काम करना, झूम कृषि करना, कला और शिल्प जैसी उत्पादन विधियों से जुड़ी हुई है। नेक्स्ट देखते हैं ग्रामीण एवं शहरी समाज। ग्राम से शहरों में परिवर्तित होने वाले क्षेत्रों को रॉबर्ट रेडफील्ड और मिल्टन सिंगर ने विकासवादी शहर कहा है, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, ऐसे शहरों की मूल उत्पत्ति इनके गांव से होती है और बाहरी जनसंख्या इन पर कोई प्रभाव नहीं होता। जब शहर में अलग-अलग लोग आकर बसते हैं तो उन्हें विजातीय शहर कहते हैं। नेक्स्ट है, ग्रामीण क्षेत्र मुख्य रूप से कृषि प्रधान क्षेत्र है और मोटे तौर पर इन्हें खाद्य उत्पादक इकाइयां कहते हैं। नेक्स्ट हम कह रहे, देख रहे हैं कि शहरी समाजों की विशेषताओं में शामिल है। शहरी समाजों की विशेषताओं में शामिल है बड़ा आकार, अधिक घनी आबादी और विजातीयता।
नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देख लेते हैं स्वतंत्रता पूर्व ग्रामीण विकास योजनाएं और कार्यक्रम। श्री निकेतन प्रोजेक्ट जो है 1914 में गुरु रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा चलाया गया था। इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस ऑफ मैसूर जो है 1914-18 में त्रावणकोर केरल में चलाया गया था। गुड़गांव प्रोजेक्ट 1920 में एफ एल ब्रायन के द्वारा चलाया गया था और मानट्रेंडम प्रोजेक्ट जो है वह 1921 में डॉक्टर स्पेंसर हैच के द्वारा चलाया गया था। उसके बाद बड़ौदा परियोजना 1932 में बीटी कृष्णमचारी के द्वारा चलाया गया था और सेवा ग्राम योजना जो है 1936 में महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, महात्मा गांधी का वीवीआई हो जाएगा सेवा ग्राम योजना। नेक्स्ट देख लेते हैं इंडियन इंडियन विलेज सर्विस 1945 में आर्थर टी मोसर और बी एन गुप्ता के द्वारा चलाया गया था। और नीलोखेरी परियोजना 1948 में एस के डे के द्वारा चलाया गया था। और आपको नेक्स्ट है इटावा परियोजना 1948 में एल्बर्ट मेयर के द्वारा चलाया गया था। दोस्तों जो यह प्रैक्टिस सेट हम आपको ग्रामीण समाज से करा रहे हैं, ये आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम करा रहे हैं, यानी कि आपको कहीं नहीं मिलने वाला ये क्वेश्चन। नेक्स्ट देख लेते हैं ग्रामों के विविध स्वरूप। भारत की उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के आधार पर चौरानवे दशमलव सात प्रतिशत ग्रामों की आबादी पाँच हजार से कम थी। ग्रामों की आबादी के आधार पर इन्हें तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया था। छब्बीस दशमलव पाँच प्रतिशत ग्रामों में पाँच सौ से कम लोगों का बसेरा था। अड़तालीस दशमलव आठ प्रतिशत ग्रामों की आबादी पचास पाँच सौ से दो हज़ार तक के बीच की थी और उन्नीस दशमलव चार प्रतिशत ग्रामों की आबादी दो हज़ार से पाँच हज़ार तक के बीच की थी। ये आपको उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार आपको यह है डाटा। फिर देख लेते हैं भारत में लगभग पचास प्रतिशत ग्राम मध्य आकार के थे। भारत में ग्रामों ग्रामों को आकेंद्रित और विस्तृत छिटपुट ग्रामों के रूप में भी वर्गीकृत किया जाता था जाता है। नेक्स्ट है आकेंद्रित ग्रामों में सभी घर एक इकाई के रूप में ही एक ही जगह समूह में रहते हैं और ऐसे घरों के चारों ओर कृषि वाली जमीन होती है। जब रिहायशी घर काफ़ी बड़े क्षेत्र में फैले होते हैं और ऐसे घरों का प्रत्येक समूह कृषि वाली भूमि से अलग-अलग बटा हुआ होता है तो इसे छिटपुट ग्राम कहते हैं। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा कि छिटपुट ग्राम किसे कहते हैं। भारत में अधिकांश ग्राम संहत आकेंद्रित किस्म के होते हैं, यानी कि कॉम्पैक्ट न्यूक्लिएटेड किस्म के होते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं करा आपको कि ग्रामीण समाज, ग्रामीण समाज जो है इस शब्द का प्रयोग छोटे समाज के लिए किया जाता है। ग्रामीण समाज जो है इस समाज का प्रयोग छोटे समाज के लिए किया गया है जहां कुछ सौ आवासीय इकाइयां शामिल हो और जो केवल अपने खाने के लिए अन्न का उत्पादन करते हैं उन्हें ग्रामीण समाज कहा गया है। फिर देख लेते हैं, इनका मुख्य धंधा कृषि करना है। ऐसे समाज में कुछ लोग गैर कृषि कार्यों में लगे रहते हैं, परंतु ऐसे लोग इसके साथ साथ खेती बाड़ी भी करते हैं। उसके बाद जनजातीय समाज। जनजातीय समाज जो है वह कृषि आधारित समाज की तुलना में यह और अधिक छोटा होता है। इनके आर्थिक धंधों में शामिल है, इनके आर्थिक धंधों में शामिल है शिकार करना, खाद्य पदार्थ एकत्र करना और अस्थायी कृषि करना। फिर एक आपका आ जाएगा शहरी समाज। शहरी समाज इस शब्द का प्रयोग कस्बों और शहर दोनों के संदर्भ में अदल बदल कर किया जाता है। शहरी समाज में वृद्धि काफ़ी तेजी से होती है और शहर का क्षेत्र जो है वह विस्तृत आबादी से अधिक का होता है। अंतिम में आपको जो दिया था वो शहर का क्षेत्र जो है वह विस्तृत आबादी विस्तृत आबादी अधिक होती है। शहर का क्षेत्र विस्तृत एवं आबादी अधिक होती है, ये आपका है। तो दोस्तों यह जो हम आपको लेकर आए थे प्रैक्टिस सेट, यह आपको ग्रामीण समाज ग्राम विकास भारतीय संदर्भ में लाए थे, जो कि Class- 1 था। ग्राम विकास जो है भारतीय संदर्भ में Class- 1 लेकर आए थे। इसमें दो क्लास और आपको होगा, यानी कि पहला चैप्टर इसके बाद खत्म हो जाएगा। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग वहां से इसे प्राप्त कर सकते हैं। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा।